जी हाँ दोस्तों, हमें आईपीएल में कुछ ऐसे फैंस देखने को मिलते हैं जो आईपीएल के हर मैच को लेकर काफ़ी एक्साइटेड नज़र आते हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो इसी की आड़ में भ्रष्टाचार और सट्टेबाजी को बढ़ावा देते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसी पर नकेल कसने के लिए इस बार BCCI ने कुछ बड़े कदम उठाए हैं। आप सभी को बता दें, कोरोना वायरस की वजह से लीग को इंडिया की बजाय यूएई में शिफ्ट किया गया है, लेकिन टूर्नामेंट में सट्टेबाजी और भ्रष्टाचार बढ़ने के कयास लगाए जा रहे हैं। BCCI ने हालांकि सट्टेबाजी पर लगाम लगाने का एक तरीका खोज निकाला है। BCCI ने सट्टेबाजी और अन्य भ्रष्ट गतिविधियों को रोकने तथा इस पर नज़र रखने के लिए स्पोर्ट रडार के साथ करार किया है। जी हाँ दोस्तों, इस करार के तहत स्पोर्ट रडार अब लीग के दौरान BCCI के भ्रष्टाचार निरोधक इकाई के साथ मिलकर काम करेगी और अपनी सेवाएं प्रदान करेगी। इसके अलावा स्पोर्ट रडार BCCI को खुफिया और डेटा संचालित करने के लिए एक जोखिम मूल्यांकन को भी प्रदान करेगा और BCCI आवश्यक होने पर साझेदारी की अवधि के दौरान स्पोर्ट रडार की खुफिया और जांच सेवाओं पर कॉल करने के सक्षम होगा। जी हाँ दोस्तों, यानी कि स्पोर्ट रडार रखेगा सट्टेबाजों पर अपना नियंत्रण, जहां पर स्पोर्ट रडार इंटीग्रेटर सर्विसेज के प्रबंधक के निदेशक एंड्रियास क्रानिक ने कहा है कि IPL 2020 सीजन के लिए BCCI के साथ करार करना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा सम्मान और गर्व की बात है, क्योंकि स्पोर्ट इंटीग्रेटर में वैश्विक लीडर के रूप में हम अपनी विशेषज्ञता प्रदान करें और इंटीग्रेटर से संबंधित मुद्दों के खिलाफ टूर्नामेंट की रक्षा करने में मदद करने की उम्मीद करते हैं। जी हाँ दोस्तों, स्पोर्ट रडार को लेकर कुछ ऐसी अब खबरें सामने आई हैं जहां पर सट्टेबाज और भ्रष्टाचारियों पर नकेल कसने की तैयारी में है BCCI, क्योंकि वो नहीं चाहती कि इस बार भी आईपीएल में कुछ ऐसा देखने को मिले जिसकी वजह से कोई टीम का खिलाड़ी या कोई टीम ही सट्टेबाज या भ्रष्टाचार के अपराध में दोषी पाए जाए। हम जानते हैं कि BCCI इस इंटीग्रेटर को गंभीरता से लेता है और हमें पूरा टूर्नामेंट में उनके साथ काम करने और उनकी इंटीग्रेटर कार्यक्रम में अपना समर्थन करने के लिए तत्पर हैं। कोरोना वायरस की वजह से यूएई में शिफ्ट किया गया है इस बार आईपीएल का आयोजन, लेकिन वहां पर होने की बजाय भी ये कयास लगाया जा रहा है कि इंडिया के मुकाबले सट्टेबाजी वहां ज़्यादा बढ़ सकती है। इंडिया में तो हर साल हमें सट्टेबाजी देखने को मिलती है, भ्रष्टाचार तेज़ी से फैलता है, लेकिन इस बार ऑनलाइन अगर ऐसा कुछ भी होता है तो स्पोर्ट रडार उन पर नज़र बनाए रखेगा और अपने रडार में अगर आ गई टीम या फिर वो सट्टेबाज, तो फिर उन पर नकेल कसी जाएगी, उनके खिलाफ कड़ा एक्शन लिया जाएगा। BCCI ने ये साफ कर दिया है। BCCI का ये कदम कितना काम आएगा सट्टेबाजों और भ्रष्टाचारियों को नकेल कसने के लिए? क्या रोक पाएंगे भ्रष्टाचार और सट्टेबाजी इस साल आईपीएल में, या फिर खुलकर होगी सट्टेबाजी या भ्रष्टाचार? देखना होगा दिलचस्प। लेकिन आईपीएल के हर मुकाबले होने वाले हैं रोमांचक। 7:30 बजे आप देखना नहीं भूलिएगा चेन्नई सुपर किंग्स बनाम मुंबई इंडियंस का मुकाबला जो होगा पहला। Next 9 Sports से दीपक की रिपोर्ट।